पुजी गुरुवर के चर्णों में मेरी ओर से और मेरे पूरे परिवार पहाड़या परिवार के ओर से शश्शत नमन शश्शत नमन शश्शत नमन हे गुरुवर मेरा प्रेश्णी यह है कि आधुनिक्ता का वास्तविक अर्थ क्या है साथ ही परमपरा और उसके बीच संगर्ष की मुद्धे क्या है क्या इन दोनों की बीच कोई सेतू बनाए जा सकता है क्या ऐसी कोई कसोटियां है जिन पर हम उन्हें जाच कर कस कर यह देख सकें कि कोन कितना उपयोगी है और कोन कितना त्याज बहुत उद्धा आपने पूछा है आधुनिकता का अर्थ क्या है आधुनिक शब्द को अगर हम देखे तो अधुना से आधुनिक बना है जो साम्प्रतिक है वो आधुनिक है जो चल रहा है प्रवाहमान है वो आधुनिक है प्राया लोग आधुनिक्ता का अर्थ ऐसा ही निकालते है पिर मेरी राए में आधुनिक्ता का अर्थ है काल के चेतन चिंतन से नहीं आधुनिक्ता का संबंद केवल काल से नहीं है आधुनिक्ता का संबंद काल की चेतना से है चिंतन से है आज लोग आधुनिक होते हैं उसका मतलब केवल इतना समझते हैं कि हम बर्दमान समय के अनुशार चाहे जैसे फैसन हो चाहे जैसे कल्चर हो उसको एडाप्ट कर ले यह आधुनिक होने का सही अर्थ नहीं है आधुनिक होने का मतलब गर मुझसे पूछे तो अप टूडेट रहना ही आधुनिकता की पहिचान है और अप टूडेट रहने का मतलब है हर इस्थिति में अपने आपको तयार ततपर और पूरी तरह से समर्थ बना लेना इसलिए जब कभी भी आधुनिकता के नाम पर अंधानु करन की बात आती है तो मुझे हसी सी आती है आधुनिक वो है जो हर पल तरो ताज हो अपने आपको फ्रेश करके रखे मेरे संपर्ग में आज अनेक लोग हैं जो आधुनिक युक के हिसाब से जीते हैं पर अपनी मौलिक पहिचान को कयम रखते हैं आधुनिकता की अन्धी दौर में जब लोग अपनी मौलिकता को खो देते हैं तो वहीं उसका वजूद समाप्त होने रखता है आपने आगे पूछा है कि आधुनिकता और परंप्रा के मद्ध ताल मेल कैसे बनाया जाए आपका भाव ये मेरी राय में आधुनिकता और परंप्रा में कहीं अंतर विरोध है ही नहीं दोनों के मद्ध विरोध तब आता है जब हम परंप्रा के नाम पर जड़ क्रियाओं में उलजने का आग्रह कर लेते हैं और आधुनिकता के नाम पर अपनी मौलिकता को खोना सुरू कर देते हैं हम परंपरा पारंपरिक बने पर अपनी मौलिकता के साथ और आधुनिक बने अपनी मौलिकता के साथ यदि मनुश्य के साथ मौलिकता जुड़ी हो तो परंपराएं भी निभेगी और आधनिकता भी उसके साथ जुड़ी रहेगी मैं पुरानी सभी बातों को सही नहीं मानता और आज की सब बातों को गलत नहीं मानता बहुत सारी पुरानी बाते ऐसी है जो आज हमारे किसी काम की नहीं और आज के दोर में बहुत सारी ऐसी बाते हैं जो पूरी तरह अर्थीन है हमें उनकी सही समिक्षा करनी चाहिए और जो एक सब्द मैंने कहा मौलिकता की रक्षा करते वे अपने जीवन को आगे बढ़ाना चाहिए ये मौलिकता एक ऐसा सेत्व है जो आधुनिक और पालमप्रीक हमें दोनों बना करके चलता है और हम अपने जीवन को उसके हिसाब से बखुबी आगे बढ़ा सकते हैं